गाइज आज के इस वीडियो में हम आपको Snapseed ऐप की हेल्प से कुछ इस तरह का फोटो एडिट करना आपको सिखाऊंगा। देख पा रहे हो गाइज कि ये फोटो बहुत ज़्यादा मस्त लग रहा है एंड इस तरीके के टोन में आप भी अपनी फोटो को एडिट कर सकते हो सिर्फ Snapseed ऐप का यूज़ करके। भाई इस तरह का photo editing करना Snapseed में बहुत आसान है और जो तरीका मैंने आपको बताया है जितना ईजी तरीके से शायद यूट्यूब पर किसी ने भी ऐसा तरीका आपको नहीं बताया होगा। वीडियो को पूरा देखिए, हंड्रेड परसेंट आप सीख जाएंगे इस तरह का फोटो डार्क ब्लू टोन में अपनी कैसे एडिट कर सकते हो सिर्फ Snapseed ऐप का यूज़ करके ओनली थ्री स्टेप में। चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। हाँ तो गाइज आप देख पा रहे हो कि हमने इस फोटो को Snapseed ऐप के अंदर ओपन कर लिया है। आपको भी अपनी जिस भी फोटो को एडिट करना है उसको Snapseed ऐप के अंदर ओपन कर लीजिए। देन आपको इस पेंसिल के आइकॉन पे क्लिक करना है। सबसे पहले आपको ट्यून इमेज पे जाना है। यहाँ आपको जाना है एम्बियंस में। एम्बियंस को कुछ इस टाइप से आपको बढ़ा लेना है एंड इसको प्लस ट्वेंटी थ्री कर लेना है। बस अब आपको इस सेटिंग में कुछ भी नहीं करना है, यानी कि ट्यून इमेज के अंदर आपको दूसरा कोई भी काम नहीं करना है। यहाँ से आपको सिंपल से डन पे क्लिक कर लेना है। अब गाइस आपको पेंसिल के आइकॉन पे क्लिक करना है। देन इस पे क्लिक करने के बाद थोड़ा सा नीचे जाना है। यहाँ आपको एक विंटेज का ऑप्शन मिलेगा, जस्ट आपको इस पर टैप कर देना है, ठीक है। विंटेज पे टैप करने के बाद कुछ इस तरीके से इंटरफेस आपको दिखेगा। ये आपको बारह वाला इफेक्ट जो है सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। ये सिलेक्ट कर लेने के बाद थोड़ा सा नीचे जाना है। यहाँ से आपको स्टाइल स्ट्रेंथ को आपको कम करके प्लस एट कर लेना है। देन आपको विग्निट स्ट्रेंथ को भी कम कर लेना है एंड इसे लगभग आपको प्लस उन्नीस कर लेना है, यानी कि नाइनटीन कर लेना है। देन गाइज यहाँ से आपको सिंपल से डन कर लेना है। अब गाइज यहाँ से हम बैक करेंगे, थोड़ा सा व्यू एडिट्स के अंदर जाएंगे, विंटेज में जाएंगे। यहाँ से आपको इस थ्री लाइन पे क्लिक करना है एंड इसका सेचुरेशन आपको पूरा माइनस हंड्रेड कर लेना है, ठीक है। आप देख पा रहे हो मैंने माइनस हंड्रेड कर लिया। देन यहाँ से इसको डन कर लेना है। अभी गाइज हम इस पर दोबारा क्लिक करेंगे, इस बीच के पेंसिल वाले आइकॉन पे क्लिक कर लेंगे, ठीक है। अब आपको यहाँ आपको एक इन्वर्ट का ऑप्शन दिखेगा, जस्ट ये वाला, इस पर आपको टैप कर देना है। जैसे आप टैप करोगे यहाँ पे आपको एक अप एरो एंड एक डाउन एरो देखने को मिलेगा। डाउन एरो पे पूरा क्लिक करना है तीन चार बार, ये आपका पूरा जीरो हो जाएगा। जीरो कर लेना है। देन फोटो को जूम करना है कुछ इस टाइप से एंड जूम करने के बाद कुछ ऐसे आपको अपने स्क्रीन पे ड्रॉ करना है, ठीक है। याद रहेगा इसकी सिर्फ आपको अपने स्क्रीन पे ही चलाना है। देख पा रहे हो कि पहले स्क्रीन पे पूरा डार्क डार्क सा इफेक्ट क्रिएट हो गया एंड अभी हम स्क्रीन से इसको इरेज कर रहे हैं क्योंकि ये हमें इफेक्ट ना पूरा बैकग्राउंड पे रखना है, क्लॉथ पे रखना है या हमारे फेस स्क्रीन पे मतलब कहीं भी नहीं होना चाहिए, तो वहाँ से हम इरेज कर लेते हैं। इस प्रोसेस में थोड़ा सा टाइम आपको लग सकता है, आई थिंक दो एक दो मिनट आपको लग जाएगा। मैं थोड़ा जल्दी जल्दी से इसको कर लेता हूँ, ठीक है।
हाँ तो गाइज आप देख पा रहे हो कि हमने पूरे स्किन से इसको इरेज कर लिया, यानी कि इस इफेक्ट को हटा लिया। बाकी आप देख पा रहे हो कि इस फोटो के अंदर ना अभी जो कलर है वो है एकदम डार्क ब्लैक। तो गाइज अब आपको यहाँ से सिंपल से डन पे क्लिक करना है, बैक जाना है। बैक जाने के बाद आपको कुछ इस तरीके से इंटरफेस मिलेगा। आपको यहाँ एक पेंसिल का आइकॉन जो दिख रहा है ये वाला, इस पर दोबारा से टैप करना है। यहाँ आपको एक पोर्ट्रेट का ऑप्शन मिलेगा, पोर्ट्रेट पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप पोर्ट्रेट पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन शो हो जाएगा। आपको स्मूथ टू को सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। अब आपको यहाँ थोड़ा नीचे जाना है, यहाँ से स्किन स्मूथिंग के अमाउंट आपको अपने अनुसार सेट कर लेना है। I think ये थर्टी फाइव ज़्यादा अच्छा है। बाकी यहाँ से आपको आई क्लैरिटी की वैल्यू बढ़ा लेना है, पूरा लगभग ट्वेंटी फाइव या थर्टी के बीच बीच में मतलब रख सकते हो। यहाँ से इसको सिंपल से डन कर लेना है, ठीक है। अब गाइज आपको यहाँ से क्लिक करना है पेंसिल का आइकॉन पे, देन आपको जाना है वाइट बैलेंस पे। वाइट बैलेंस पे क्लिक करने के बाद इस स्टैम्प की वैल्यू को आपको लेफ्ट साइड की तरफ कर लेना है, ठीक है। आप देख पा रहे हो जितना मैं रख रहा हूँ इसकी अमाउंट आप भी उतना ही रखिएगा, ठीक है। आप देख पा रहे हो कि मैंने इसको माइनस फिफ्टी कर दिया। अब थोड़ा सा ऊपर करेंगे, यहाँ आपको एक टिंट मिल जाएगा, ठीक है। टिंट का ऑप्शन, जस्ट इस टिंट के आइकॉन पे मतलब कुछ इस तरीके से टिंट के ऑप्शन को बढ़ा लेंगे एंड इसको प्लस ट्वेल्व या प्लस थर्टीन कर लेंगे। मैंने इसको प्लस थर्टीन कर लिया, यहाँ से इसको डन कर लेंगे, ठीक है। अब आपको इस एडिट स्टैक के बटन पे क्लिक करना है, व्यू एडिट्स पे, देन दोबारा वाइट बैलेंस पे जाएंगे एंड यहाँ इस बीच के पेंसिल वाले आइकॉन पे क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ से इसको भी इन्वर्ट कर लेंगे एंड डाउन एरो को जीरो कर लेंगे। सेम काम आपको इस बार भी करना है, यानी कि कुछ इस तरीके से आपको अपने स्किन से इसको इरेज कर लेना है, ठीक है। तो स्किन से इरेज कर लेते हैं, जिस जो मतलब जितना टाइम उस बार लगा था सेम उतना टाइम इस बार भी लगेगा। इसलिए गाइज हम इस वीडियो को थोड़ा सा फास्ट कर दे रहे हैं। इसके आगे के प्रोसेस हम आपको इस वीडियो के मतलब ये प्रोसेस ख़त्म होने के बाद बताते हैं। हाँ तो गाइज आप देख पा रहे होंगे हमने प्रॉपरली स्किन से इसको इरेज कर लिया। बाकी देख पा रहे हो कि बैकग्राउंड कलर कितना ज़्यादा परफेक्ट लग रहा है, एकदम डार्क ब्लू सा टोन फोटो के अंदर आ गया है एंड फोटो बहुत ज़्यादा मस्त लग रहा है। बाकी गाइज यहाँ से इसको सिंपल से डन पे क्लिक करेंगे, बैक जाएंगे एंड अगेन इस पेंसिल के आइकॉन पे क्लिक करेंगे, सेलेक्टिव पे क्लिक करेंगे एंड कुछ इस तरीके से जो आपके स्किन का सबसे डार्क एरिया होगा वहाँ पे लाकर इसको रख देना है एंड इसको ऐसे सेलेक्ट कर लेना है, ब्राइटनेस को बढ़ा देना है, देन सेचुरेशन की वैल्यू कम कर लेना है, ठीक है। सेम काम आपको अपने बाकी के स्किन पे करना है, जहाँ भी मतलब आपका स्किन दिखे ब्राइटनेस को बढ़ा दीजिए, सेचुरेशन को कुछ इस तरीके से एंड कॉन्ट्रास्ट को भी थोड़ा सा कम कर सकते हैं, ठीक है। इसको हमने कम कर लिया, यहाँ से इसको डन कर लेना है। अब ये देखो गाइज बिफोर एंड ये देखो आफ्टर, कितना ज़्यादा मस्त लग रहा है। तो कुछ इस टाइप से गाइज आप अपनी फ़ोटो को इस कलर टोन में एडिट कर सकते हो सिर्फ Snapseed ऐप का यूज़ करके। बहुत ज़्यादा आसान है, आप इजीली कर लोगे। अगर आपको कोई भी दिक्कत आए तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हो। यहाँ से जस्ट इस शेयर के आइकॉन पे क्लिक करेंगे, ये फोटो हमारी गैलरी के अंदर ईजिली सेव हो जाएगी।
सो I hope guys आज की ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। एंड इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी सीखने को मिला तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए इतना ही। Love you all, take care, bye bye.